हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं रमाकांत पटेल और आप देख रहे हैं SCIENCE ZONE Academy Chhindwara. आज हम आपसे बात करने वाले हैं स्टूडेंट्स, यदि आप BSc Nursing करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको कौन से एंट्रेंस एग्जाम देने होंगे, क्या होता है BSc Nursing, ये सभी डिटेल पर हम आज आपसे बात करेंगे। तो BSc Nursing स्टूडेंट्स आप लोगों का एक बैचलर कोर्स होता है, जैसे आप बीए, बीकॉम, बीएससी आपने सुना होगा, इस तरीके के जो कोर्स होते हैं आप लोगों के, वैसे ही आपका ये कोर्स है। लेकिन स्टूडेंट्स ये जो कोर्स है आप लोगों का, ये nursing का कोर्स है। इसमें स्टूडेंट्स आप लोगों को theory plus practical plus इसमें आपको ट्रेनिंग के साथ में सारी चीजें सिखाई जाती हैं। हर स्टेट में स्टूडेंट्स nursing के एग्जाम होते हैं और अलग अलग एंट्रेंस एग्जाम लेकर आप लोग nursing कर सकते हैं। ये आप लोगों का फोर ईयर का एक कोर्स होगा। तो स्टूडेंट्स इसमें क्या क्वालिफिकेशन होगा जिससे आप इस एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं, तो आप लोग स्टूडेंट्स यदि पीसीबी सब्जेक्ट रखते हैं 12th में, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी यदि आपका सब्जेक्ट है, चाहे तो आप बॉयज भी हो सकते हैं तो भी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, या तो स्टूडेंट्स आप यदि गर्ल्स हैं तो भी इस फॉर्म को आप भर सकते हैं। बॉयज और गर्ल्स दोनों देते हैं। कुछ जो एंट्रेंस एग्जाम है उसमें केवल गर्ल्स अप्लाई करती हैं, बॉयज अप्लाई नहीं करते हैं, तो ये आपको थोड़ा सा देखना पड़ेगा। रूल बुक जब भी किसी एग्जाम की आए तो आप उसे एक बार जरूर चेक कर सकते हैं। तो 12th यदि आपने किया है तो 12th में स्टूडेंट्स आप लोगों के मिनिमम जो परसेंट है वो 55 प्लस होना चाहिए। यदि आपके स्टूडेंट्स 55 प्लस परसेंटेज हैं तो ही आप स्टूडेंट्स यहाँ पर एंट्रेंस एग्जाम nursing के दे सकते हैं, नहीं तो आप इसके फॉर्म नहीं भर पाएंगे। मिनिमम एज की यदि हम बात करें तो आपकी मिनिमम एज जो है वो 17 होना चाहिए, 17 वर्ष आपकी कम से कम आयु होना चाहिए जिस दिन आप फॉर्म भरने जा रहे हैं उस दिन के हिसाब से। मैक्सिमम की बात करें तो तीस, 30 तक आप इसके फॉर्म भर सकते हैं। कोई लिमिट नहीं है कि आप एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, कितने बार पेपर दे रहे हैं, वो कोई लिमिट यहाँ पर नहीं है कि आप एक ही बार पेपर दे सकते हैं, दो ही बार पेपर दे सकते हैं। 17 से 30 के बीच में आप जितने बार चाहें उतने बार आप पेपर दे सकते हैं। इसके बाद में यदि हम बात करें स्टूडेंट्स nursing के लिए आप क्या-क्या कर सकते हैं, कौन-कौन से एंट्रेंस एग्जाम दे सकते हैं, तो आप एम्स का एग्जाम भी दे सकते हैं, ठीक है, पीजीआईएमआर जिसे कहते हैं, आप ये एग्जाम दे सकते हैं। या स्टूडेंट्स आप स्टेट लेवल के एग्जाम जैसे पीएनएसटी है, इन, आ, आपका जो नेशनल एग्जाम है नीट है, या स्टूडेंट्स आप लोगों का जो है वो सीएन टेक है, या आपके सैट का एग्जाम जो हो गया, या आईटीएम नेस्ट का एग्जाम हो गया, या आपका बीएचयू एंट्रेंस एग्जाम हो गया। इस तरीके के आप कोई भी एग्जाम देकर BSc Nursing के लिए आप ये एंट्रेंस एग्जाम दे सकते हैं। तो स्टूडेंट्स यदि हम बात करेंगे कि BSc Nursing के बाद में आपकी कौन-कौन सी गवर्नमेंट जॉब लग सकती है, तो स्टूडेंट्स आप लोग स्टाफ नर्स है, आपका स्टूडेंट्स सीएचएन है, कम्युनिटी हेल्थ नर्स है, nursing सर्विस एडमिनिस्ट्रेटर में आपकी जॉब लग सकती है, असिस्टेंट nursing सुपरिटेंडर आप बन सकते हो, nursing सुपरवाइजर बन सकते हो, वार्ड सिस्टर बन सकते हो, मिलिट्री फोर्स वगैरह में जो नर्सें होती हैं, ठीक है, एमपी पुलिस में होती है, आपकी आर्मी में होती है, बीएसएफ में होती है, नेवी में होती है, एयरफोर्स में होती है, तो आप वहां भी जा सकते हैं। nursing ट्यूटर होती है, इनकी वैकेंसी निकलती है। कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर जिसे हम लोग स्टूडेंट सीएचओ के नाम से जानते हैं, ये आप कर सकते हो। आप और जो स्टूडेंट्स होम nursing का जो कोर्स होता है वो कर सकते हैं। इसके बाद में स्टूडेंट्स आप किसी भी प्राइवेट हॉस्पिटल में जॉब कर सकते हैं एज अ नर्स। इसके बाद में यदि हम सैलरी की बात करें तो नर्स को स्टूडेंट्स आसानी से लगभग दो से ढाई लाख के बीच में आप लोगों को स्टूडेंट्स मिल जाता है। ज़्यादा ही हुआ स्टूडेंट्स आप मेट्रो सिटी में तो आपको पाँच लाख रुपए तक भी सालाना सैलरी मिल जाती है। नर्स सुपरवाइजर में स्टूडेंट्स चार से आठ लाख तक आपकी सैलरी हो सकती है, प्राइवेट और गवर्नमेंट अलग अलग कैटेगरी के हिसाब से। nursing एजुकेटर की तीन से सात लाख के बीच में आप कमा सकते हैं। साइकोलॉजिस्ट भी होता है स्टूडेंट nursing में, जिसकी आप चार से आठ लाख के बीच में आप सालाना सैलरी, ठीक है, पा सकते हैं। तो स्टूडेंट्स हॉस्पिटल मैनेजमेंट में भी आप अच्छी खासी सैलरी देख सकते हैं, चार से आठ लाख रुपए आप सालाना इसमें अर्न कर सकते हैं। तो यदि स्टूडेंट्स आप BSc Nursing जो है वो फॉरेन से करना चाहते हैं तो कुछ एंट्रेंस एग्जाम जो आपको देने होंगे, अलग अलग कंट्री के लिए अलग अलग एग्जाम है स्टूडेंट्स, कोई स्पेशल एग्जाम नहीं है कि एक ही एग्जाम देकर आप सारी कंट्री के लिए अप्लाई कर सकते हैं, हर कंट्री के लिए अलग अलग एग्जाम है। C P N R E के नाम से स्टूडेंट्स एंट्रेंस एग्जाम है, आप ये दे सकते हैं। इसके बाद में स्टूडेंट्स आप लोग जो है वो N C L E X R N के नाम से यूएसए का एक एग्जाम होता है, आप वहां से nursing कर सकते हैं। नर्स प्रैक्टिशनर एग्जामिनेशन आप दे सकते हैं स्टूडेंट्स, यहाँ पर आप एक हार्ड का जो एग्जाम होता है स्टूडेंट्स अबू धाबी में दुबई के लिए, आप वो दे सकते हैं। इसके बाद में स्टूडेंट्स आप प्रोमेट्रिक एग्जाम दे सकते हैं सऊदी अरेबिया के लिए। एस सी एच का एग्जाम स्टूडेंट्स आप देख सकते हैं supreme counselling of health Qatar testing के लिए, कतर के लिए, दोहा कतर के लिए। दुबई हेल्थ अथॉरिटी, ठीक है, डी एच ए का आप एग्जाम दे सकते हैं। विदेश के लिए भी आप लोग ये nursing के एग्जाम देकर स्टूडेंट्स अपनी nursing कंप्लीट कर सकते हैं फॉरेन से। अब स्टूडेंट्स nursing करने के लिए आपको टोटल खर्च कितना आ जाएगा? स्टूडेंट्स BSc Nursing Course करने के लिए यदि आपका गवर्नमेंट में सिलेक्शन होता है तो स्टूडेंट्स आप लोगों को थर्टी थाउजेंड ईयरली लगता है और आपको स्कॉलरशिप स्टूडेंट्स लगभग पैंतालीस हजार से पचास हजार के बीच में आपको स्कॉलरशिप मिल जाती है। मतलब टोटल खर्च खाने पीने रहने का खर्च तीस हजार रुपये सालाना लगता है और आपको स्कॉलरशिप मिल जाती है पैंतालीस हजार, मतलब आपको ज़्यादा और पैसे मिल जाते हैं, मतलब कोर्स के साथ साथ आपको पैसे भी ज़्यादा मिल जाते हैं, तो फ्री में आपकी BSc Nursing हो जाती। आप स्टूडेंट्स यदि प्राइवेट करेंगे तो प्राइवेट स्टूडेंट्स आप लोगों को जो है वो पैंतालीस से पचास हजार का खर्च आपको देखने के लिए मिल जाएगा सिर्फ आपकी कॉलेज की Fees और रहने खाने पीने का अलग। तो स्टूडेंट्स ये आप लोगों को लगभग जो है वो एक लाख रुपए सालाना पड़ता है, तो चार साल के चार लाख हो गए आप लोगों के। और यदि स्टूडेंट्स आप लोग यहाँ पर करते हैं तो एक लाख बीस हजार के आसपास में आपको टोटल खर्च आता है, ठीक है, गवर्नमेंट में। लेकिन स्टूडेंट्स लगभग आप लोगों को दो लाख के आसपास स्कॉलरशिप मिल जाती है, तो जितना पैसा आपका लगता नहीं है उससे ज़्यादा आपको स्कॉलरशिप मिल जाती है। तो स्टूडेंट्स गवर्नमेंट हॉस्पिटल से nursing का कोर्स करने से आप लोगों को प्रैक्टिकल और थ्योरेटिकल दोनों नॉलेज काफ़ी ज़्यादा होता है। आप लोगों ने स्टूडेंट्स डीपली बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ा हुआ है, तो आप आसानी से कोई भी गवर्नमेंट जॉब को क्रैक कर लेते हैं। यदि स्टूडेंट्स आप BSc Nursing की कोचिंग करना चाहते हैं तो इसमें स्टूडेंट्स आप लोगों को थ्री आवर की लाइव क्लासेस प्लस पूरा जो कोर्स है आपका nursing का स्टूडेंट्स एंट्रेंस एग्जाम का वो एचडी क्वालिटी में रिकॉर्डेड, इसमें पीडीएफ फॉर्मेट में आपको कोचिंग के नोट्स, कोचिंग के books, practice set, test series, model question paper फुल कोर्स विथ रिवीजन करा के आपको दिया जाता है। तो यदि स्टूडेंट्स आप इंटरेस्टेड हैं, यदि कोचिंग करना चाहते हैं तो जरूर कांटेक्ट कीजिएगा मेरे मोबाइल नंबर nine four zero seven three eight four zero four two में, और एक दिन की आप स्टूडेंट्स डेमो क्लास भी लगाकर देख सकते हैं। तो मिलेंगे फिर ऐसी अन्य वीडियो के साथ में, तब तक के लिए thank you, thank you for watching this video, have a nice day.